ऑलराइट गाइस, सो हमने ये देखा कि हमारी ये जो आईपी एड्रेस है इसको जब हम विजिट कर रहे हैं तब क्या हो रहा है कि हमारा ये पीएचपी की जो इन्फो वाली पेज है वो हमको दिखाई दे रहा है। और ऐसा इसलिए हो पा रहा है क्योंकि हम लोगों ने सारा का सारा सेटअप जो है वो सक्सेसफुली लैम्प स्टैक का कर दिया है। लेकिन एक ऑप्शनल चीज़ मैं आप लोगों को इंस्टॉल करवाना चाहता हूँ, और देखो यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ भी है कि यहाँ से आप कहाँ जा सकते हो। PHpMyAdmin setup आप लोगों को करवाना चाहूँगा और इनकी गाइड यहाँ पर उपलब्ध है PHPMyAdmin को भी सेटअप करने की। तो PHPMyAdmin को सेटअप करने की गाइड उपलब्ध है यहाँ पर, आप सर्च कर सकते हो और इन्होंने अपडेट भी करी है। अब यहाँ पर देखो how to install and secure, ये आप लिखोगे जैसे ही गूगल पे ये आपको मिल जाएगा। तो मैं अगर लिंक आपको देना भूल भी जाऊँ या ना भी दूँ तो आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ये टाइप करना और आप लोगों को ये पेज मिल जाएगा। अब PHpMyAdmin क्यों हम इंस्टॉल कर रहे हैं इस बारे में थोड़ा सा प्रकाश डालता हूँ। देखो हम अपने सर्वर को कनेक्ट कर पा रहे हैं इस एस एस एच के द्वारा, और ये टर्मिनल हमें अपने सर्वर का मिल गई। मेरे कंप्यूटर का टर्मिनल नहीं है, मेरी मशीन का टर्मिनल है जो कि शायद कहीं रखी होगी, इनफैक्ट बैंगलोर में रखी होगी क्योंकि मैंने बैंगलोर चूज़ किया था। वहाँ पर रखी गई मशीन का टर्मिनल है, ठीक है, और मैं इसको कंट्रोल कर रहा हूँ यहाँ से। और अगर ये यूएस में होती तो मैं यूएस की मशीन को भी कंट्रोल कर सकता था। अब यहाँ पर मैंने अभी क्या किया कि लैम्प स्टैक को इंस्टॉल किया। मैं माई सीक्वल के कमांड को इस्तेमाल करके आराम से यहाँ पर आप लोगों को जो डेटाबेस मेरा है आई डिस्कस वेबसाइट का वो इंस्टॉल करके दिखा सकता हूँ। लेकिन क्योंकि हमारी आदत हो गई है PHpMyAdmin को इस्तेमाल करने की, तो PHpMyAdmin को ही इंस्टॉल करते हैं। चलो PHpMyAdmin को इंस्टॉल करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर आ, ये कॉपी करना है, क्योंकि हमने ऑलरेडी स्यूडो एप्ट अपडेट कर लिया था, लेकिन तब भी चला लेते हैं। चलो अगर आप लोगों ने काफ़ी टाइम से नहीं चलाया तो चला लो इसको, और उसके बाद आप लोग ये कॉपी करो। अब ये एक वार्निंग दे रहा है, ये कह रहा है कि Apache two is highlighted but not selected. मैं बताऊंगा आप लोगों को, आ, आप लोगों को बताऊंगा ये वार्निंग क्या कह रही है। देखो इसको पेस्ट करना और एंटर मारना, और यहाँ पर येस कर देना, वाई एंटर कर देना, और ये जो है PHpMyAdmin को इंस्टॉल कर देगा। अब देखो ये वार्निंग ये कह रही थी कि प्लीज़ एंटर मत दबाएं आप, आप स्पेस बार दबाएं। देखो यहाँ पर अपाचे 2 है वो सेलेक्टेड है, हाईलाइटेड नहीं है, लेकिन मैं अपाचे 2 कॉन्फ़िगर करना चाहता हूँ तो मैं स्पेस दबाऊंगा तो यहाँ पर स्टार आ गया। मैंने स्पेस बार दबाया अपने कीबोर्ड पे तो स्टार आ गया। एक बार स्टार आ गया तो मैं एंटर दबा दूंगा और ये देखो कंटिन्यू हो रहा है इंस्टॉलेशन। ये मेरे लिए PHpMyAdmin को सेटअप कर रहा है, करने देते हैं इसको सेटअप PHpMyAdmin को। अब ये आप एंटर मारते हैं, कह रहा है कॉन्फ़िगर करें PHpMyAdmin को। अब ये पासवर्ड पूछ रहा है और मैं पासवर्ड जो है वो यूनिफॉर्म रख रहा हूँ, code with one two Harry. Confirm करने के लिए बोल रहा है कोड विद वन टू हैरी।
और यहाँ पर देखो मैंने ऐसे कर दिया है और मैं यहाँ पर एल एस कर दूँगा तो यहाँ पर मुझे मेरी फाइल्स मिली है। PHpMyAdmin जो है वो मेरा काइंड ऑफ सेटअप हो गया। देखता हूँ आगे की कहानी क्या है। अब ये कह रहा है कि आपको एम बी स्ट्रिंग नाम की एक एक्सटेंशन को इनेबल करना होगा, ठीक है। ये पी एच पी का मॉड है जो कि phpMyAdmin use कर रहा है और आपको इसको जो है एज इट इज़ रन करना है और ये हो गया इनेबल। अब मैं अपने अपाचे सर्वर को रीस्टार्ट कर लूँगा। रीस्टार्ट कर लिया मैंने अपाचे सर्वर को। अब यहाँ पर क्या है कि हमने ये काम ऑलरेडी कर लिया। ये कह रहा है कि कॉन्फ़िगर करो पासवर्ड अपने माई सीक्वल रूट अकाउंट का। ये काम हमने कर लिया ऑलरेडी। ऑथ सॉकेट से हमने अपना नेटिव पासवर्ड बना लिया था पिछले वीडियो में ही। तो ये उन लोगों के लिए जिन्होंने नहीं किया है। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि एक यूज़र बनाएंगे और उसको सारे प्रिविलेजेस ग्रांट करेंगे। लेकिन मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, अगर आप अपने I P address slash P H P my admin में जाएंगे तो आपका PHpMyAdmin यहाँ पर जो है वो खुल गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये जो ग्रांट प्रिविलेजेस हैं सारी टेबल्स का वो दे देंगे रूट को, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया है कि एक यूज़र बनाया है और उसके बाद उसको ग्रांट किया प्रिविलेजेस। लेकिन यहाँ पर अगर मैं लॉगिन करूँ रूट और आ, मैंने यहाँ पर CodeWithHarry लिखा और ये देखो मैं phpMyAdmin के अंदर आ गया, ठीक है। तो मैं सेव कर दूंगा इस पासवर्ड को इस आईपी के लिए। ऐसा क्यों हुआ, मुझे ये करने की ज़रूरत क्यों नहीं पड़ी? देखो इन्होंने क्या किया था, एक नया यूज़र बनाया था और उसको प्रिविलेज दिए थे और रूट को बाय डिफ़ॉल्ट सारे प्रिविलेज हैं, इसलिए मैं अंदर आ गया। तो आप अगर रूट से कर रहे हो तो आपका काम जो है और आसान हो जाएगा और आप लोग डायरेक्टली यहाँ पर आ जाओगे। अब मैं यहाँ पर अपना आई डिस्कस सबसे पहले बना सकता हूँ डेटाबेस एक, और आई डिस्कस डेटाबेस क्रिएट करके मैं इंपोर्ट करूँगा अपने। अब ये कुछ एरर्स आते हैं, मुझे नहीं मालूम क्यों, आप इसको इग्नोर कर दें। और ये इस यूआई के बेस्ड एरर्स हैं तो आपको उससे प्रॉब्लम नहीं होगी। और आई होप कि phpMyAdmin वाले इसको ठीक करें एरर को। कुछ इशू आ रहा है, काफ़ी लोगों को आता है, वो इसको इग्नोर कर देते हैं। एनीवेज हम लोग क्या करेंगे, एक सीक्वल फाइल जो है उसको जनरेट करेंगे और सीक्वल फाइल को जनरेट करके अपलोड करेंगे यहाँ पर, ठीक है। और अपलोड करके इंपोर्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अपना जो जैम्प है वो चालू कर लेता हूँ सबसे पहले तो, और उसके बाद अपना लोकल होस्ट का phpMyAdmin, नोट दैट ये लोकल होस्ट का phpMyAdmin है, ये मेरा वो वाला phpMyAdmin नहीं है जो कि मेरा यहाँ पर सर्वर पे, ये मेरा सर्वर का phpMyAdmin है, ये मेरा लोकल का phpMyAdmin है। मैं आई डिस्कस को क्या करूँगा, एक्सपोर्ट करूँगा और इसको मैं एक्सपोर्ट कर दूंगा सीक्वल में, और यहाँ पर मैं इसको एक्सपोर्ट कर दूंगा I discuss dot sequel. और जब मैं इंपोर्ट करूँगा यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर मैं इंपोर्ट करूँगा कुछ इस तरह से, मैं इसको चूज़ फाइल करूँगा और यहाँ पर देखो आप लोग I discuss dot sequel मेरे डाउनलोड्स फोल्डर में है, इसको मैं सेलेक्ट करूँगा और गो कर दूंगा।
और ये कह रहा है प्लीज़ बी पेशेंट, हम काम कर रहे हैं इस पर। और इसने मेरे सारे के सारे जो कैटेगरीज, कमेंट्स, इन सब चीज़ों को क्या किया, इंपोर्ट कर लिया। अब ये एरर्स आते हैं पता नहीं क्यों, और ये आप ठीक भी कर सकते हो, उसका भी तरीका एक, बट मैं इसमें नहीं जा रहा हूँ क्योंकि ये PHpMyAdmin की यूआई के बेस्ड एरर्स हैं और आप इसको अब इग्नोर कर सकते हो, फ्यूचर रिलीज में मे बी फिक्स हो जाएंगे, ठीक है, तो टेंशन मत लेना उस बात की। अब यहाँ पर आप लोग देखो कैटेगरीज, कमेंट्स, थ्रेड्स, यूज़र्स, ये सब यहाँ पर आप लोग देखो कि सब कुछ हमारे इंपोर्ट हो गए। लेकिन हमारा जो डेटाबेस का पासवर्ड है वो अभी डिफरेंट है, हमने चेंज कर दिया अगर आपको याद हो तो। तो हम अभी क्या करेंगे, आने वाले वीडियोस में हम लोग डेटाबेस को कनेक्ट करेंगे इस वाले से। हम पहले लोकल होस्ट से कनेक्ट करते थे, अभी भी हम लोकल होस्ट से कनेक्ट करेंगे, लेकिन हम पासवर्ड जो है वो ब्लैंक ना देके इसका जो पासवर्ड हमने सेट किया है वो देंगे और अपनी पीएचपी वेबसाइट को जो है वो होस्ट करेंगे। अब यहाँ पर मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, जब आप पीएचपी इंस्टॉल करते हो और अपाचे इंस्टॉल करते हो तब क्या होता है, बाय डिफ़ॉल्ट एक वर्चुअल होस्ट बना हुआ आपको मिलता है। अब आप लोग कहोगे वर्चुअल होस्ट क्या होता है, मैं कैसी कैसी बातें कर रहा हूँ। तो मैं बस अभी ये कहूँगा, अगर आप लोग एक बिगिनर हैं और जल्दी से अपनी पीएचपी वेबसाइट को खड़ा देखना चाहते हैं तो आप ये एचटीएमएल वाले फोल्डर में डंप कर दो सारी फाइल्स, लेकिन इस बात की पूरी समझ रखते हुए कि आप इसी सर्वर पे एक से ज़्यादा पीएचपी वेबसाइट्स होस्ट कर सकते हो। अभी के लिए हम क्या करेंगे, अगले वीडियो में आएंगे वापस और ये जो हमारा एचटीएमएल फोल्डर है इसके अंदर आई डिस्कस की सारी फाइल्स डाल देंगे, और आई डिस्कस की जो सारी फाइल्स हम लोग डालेंगे उसमें हम लोग कुछ चेंजेस भी करेंगे। हम जो अपना डेटाबेस की स्क्रिप्ट है जिसमें हम डेटाबेस से कनेक्ट हो रहे हैं उस स्क्रिप्ट में चेंज करेंगे, और उस स्क्रिप्ट में चेंज करके हम लोग इसको यहाँ पर डालेंगे और देखेंगे आई डिस्कस चल रहा है कि नहीं। और उसके बाद हम लोग ये भी बात करेंगे कि अगर आप लोग अपनी वेबसाइट को W W W dot I discuss dot com या फिर आई डिस्कस डॉट इन्फो इस तरह की वेबसाइट्स यूज़ करके आप देखना चाहते हैं, यानी कि डोमेन अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो मैं गो डैडी पर जाऊंगा। आप लोग किसी भी सर्विस से ख़रीद लो, मैं गो डैडी से ख़रीद लेता हूँ, नहीं तो नेम चीप से ख़रीद लेता हूँ कभी कभी। देखो सारे के सारे प्रोवाइडर सेम ही हैं, डोमेन में कोई ज़्यादा टेंशन नहीं है, ले लो, ठीक है, जहाँ सस्ता मिल रहा है ले लो, ख़त्म बात, ठीक है। तो आई डिस्कस डॉट कॉम सबसे पहले खोजो कि तो तीन लाख सत्तर हज़ार, वाह क्या मजाक ही मेरे साथ कर रहा है। तो कह रहा है कि ये एक प्रीमियम डोमेन है और प्रीमियम डोमेन है इसलिए आपको महंगा मिलेगा। तो कोई बात नहीं सर, आप इसको किसी और को बेचो, मेरे पास तो पैसे नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, मैं माई आई डिस्कस डॉट कॉम देखूँगा। तो मेरा क्या होता है ना कि जब भी आप डोमेन खरीद रहे हो तो इधर उधर के डोमेन आप देखो, देखो ये मुझे दो सौ रुपये में मिल रहा है, ठीक है, माई आई डिस्कस डॉट कॉम। तो अगर आप लोग माई आई डिस्कस डॉट कॉम को ख़रीदना चाहते हो, ख़रीदो उसको, ऐड टू कार्ट करो, इस पर अकाउंट बनाओ और पेमेंट को पूरा करो और आपको फिर जो है कंसोल मिल जाएगा। अब ये कह रहा है कि आपको दो साल के लिए इतने का पड़ रहा है, तीन साल के लिए इतने का पड़ रहा है, और ये जुमला होता है यार, दो सौ रुपये में देते नहीं है लोग, बोलते हैं दो सौ रुपये में सिर्फ एक साल के लिए मिलेगा आपको और उसके बाद आपको जो है एक साल का इतना देना पड़ेगा। तो मैं बता रहा हूँ आपको ये पड़ेगा आपको दो साल का, देखो पड़ रहा है कितने का, ये पड़ रहा है बारह सौ रुपये का पड़ रहा है दो साल का आपको। तो ये जुमला होता है, पता नहीं क्यों ऐसे लिखते हैं लोग, मुझे अच्छी नहीं लगती ये चीज़ें। कोई भी जब ऐसे लिखता है ना कि भाई पचास रुपये सिर्फ, और फिर खोल के देखो तो टैक्स वैक्स जुड़ के उसमें पाँच सौ रुपये हो जाता है वो। भाई सच बोलो ना, इवेंचुअली मुझे पता तो चल ही जाएगा, तो मैं तुम लोगों को ही बुरा बोलूँगा। एनीवेज कोई बात नहीं। तो ये जो है जितने का भी मिल रहा है कम से कम यार छः सौ रुपये तो दोगे ही ना साल के, अगर एक डोमेन खरीद रहे हो तो, तो उसमें आपत्ति नहीं होनी चाहिए हमको, कोई बात नहीं। तो अब हम लोग यहाँ पर करेंगे क्या कि अगले वीडियो में आएंगे और ये देखेंगे कि अपनी फाइल्स को अपलोड कैसे करें सर्वर पे, क्योंकि देखो यहाँ से तो मैं अपलोड कर नहीं सकता और विम विम करके तो मैं सारे टाइप करूँगा नहीं, तो अगर ड्रैग एंड ड्रॉप में कर दूँ अपनी सारी की सारी फाइल्स तो कितना अच्छा रहेगा। तो वो देखने के लिए हम लोग जो है एक प्रोग्राम इंस्टॉल करेंगे जिसका नाम है फाइलजिला, और देखेंगे कि कैसे उससे हम लोग जो है अपलोड कर सकते हैं फाइल्स को अपने सर्वर के अंदर। सो गाइस I hope कि आप लोग इन्जॉय कर रहे हैं पीएचपी की playlist को, और मुझे एक कमेंट करके आप लोग ये बताओ कि क्या ये सारी चीज़ें आप ग्रास्प कर पा रहे हो जो मैं आपको बता रहा हूँ। मैं बहुत स्लोली इसीलिए बता रहा हूँ ताकि सब लोग सारी पी एस के को समझ पाएँ, और जो एडवांस यूज़र भी हैं जो कि यूज़ करते हैं ऑलरेडी लेकिन उतनी क्लैरिटी नहीं है उनको, उनको भी क्लैरिटी मिले, और उनको कम से कम कुछ नहीं तो ये जो मेरी टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने बताई हैं वो तो शायद पहली बार ही उन्होंने देखी होंगी। There is a ninety nine point nine percent chance कि ये ट्रिक आपको पहले नहीं पता होगी, क्योंकि ये सारी चीज़ें मैंने बहुत मुश्किल से सीखी हैं और मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पर आपको बता रहा हूँ कि ये सब लोगों को नहीं आती हैं। जैसे कि आपकी मशीन अगर यहाँ पर है, आप लॉग आउट करना चाहते हैं, आप एग्जिट कर देंगे, फिर उसके बाद आप लॉग इन करना चाहते हैं तो आप सिर्फ ओ पी एम वन लिखेंगे, यानी कि ओपन मशीन वन डॉलर के बाद एंटर मारेंगे और आपको पासवर्ड भी नहीं डालना पड़ेगा और आप सीधे जो है वो लॉग इन हो जाएंगे। तो मेरे हिसाब से ये चीज़ जो है वो बहुत ही बढ़िया है और आप लोग जो है इसको अच्छी तरह से यूज़ करेंगे और इसको आप जो है फ़ायदा उठाएंगे इसका, और आपको इन्जॉय भी आप कर रहे होंगे। जो लोग पासवर्ड बार बार डाला करते थे बड़े बड़े ड्रॉपलेट्स के अपने, वो आप लोग जो है पासवर्ड नहीं डाला करेंगे, वो आप लोग डायरेक्टली लॉगिन करेंगे। अब सीडी करके मैं वार डब्ल्यू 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 में आ जाऊँगा वापस से और एच टी एम एल के अंदर आ गया, क्योंकि यहाँ पर वो फाइल्स में डालने वाला हूँ जो कि मैं अपलोड करूँगा। तो मैं आपको बताता हूँ टर्मिनल से फाइल डिलीट कैसे करते हैं। मैं ये दोनों फाइल्स अगर डिलीट करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, लिखूँगा R M minus R F I N और टैब दबाऊँगा, index dot P H P लिखूँगा, टैब से ऑटो कंप्लीट होता है, R M minus R F और उसके बाद मैं लिखूँगा I N और टैब। अब माइनस आर एफ की ज़रूरत नहीं है, आप आर एम भी करोगे तो एक फाइल डिलीट हो जाएगी, लेकिन आर एफ रिकर्सिव, अगर आप लोग रिकर्सिवली फाइल्स कोई फोल्डर के अंदर डिलीट करना चाहते हो तो उसके लिए काम आता है। तो इससे फाइल और फोल्डर दोनों डिलीट हो जाते हैं, इसलिए मुझे रट गया है command R M minus R F, और जो भी फाइल और फोल्डर आप डालते हैं वो डिलीट हो जाता है। एल एस करूँगा तो देखो कुछ नहीं आ रहा है क्योंकि फाइलें मैंने डिलीट कर दी हैं। अब अगले वीडियो में मैं आऊँगा और अगले वीडियो में आने के बाद मैं करूँगा क्या कि आप लोगों को दिखाऊंगा किस तरह से आप आई डिस्कस की फाइल्स को अपलोड कर सकते हो सर्वर के अंदर। तो आप लोग बने रहो इस सीरीज़ में और अगर आप लोगों ने ये playlist एक्सेस नहीं करी तो यहाँ क्लिक करके बुकमार्क करना हो, यहाँ क्लिक करके सेव करना हो। उसी के साथ साथ यार प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना कि मैं बहुत मेहनत से इन वीडियोस को आप लोगों के लिए बना रहा हूँ और आप लोग अगर लाइक करोगे, शेयर करोगे इस playlist को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप पर, या फिर आप अपने दोस्तों के साथ जहाँ भी आपके कॉलेज का, स्कूल का या फिर कंपनी का वर्क ग्रुप है उसमें डाल के बताओगे पीएचपी की यहाँ पर playlist चल रही है वो भी हिंदी में, तो आई होप कि वो लोग बहुत खुश होंगे और आएंगे ज़रूर देखने। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.